Hello friends, welcome to Meridean Overseas. So आज हम बात करेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ के लिए। सो, जैसे स्टूडेंट्स होते हैं Italy में अपने स्टडी के लिए जाते हैं, स्कॉलरशिप अप्लाई करते हैं, ऑल्सो वहाँ पे जाके उनको अपना सर्वाइव करना होता है, जिसके लिए उन्हें अपने कैश को कैसे मेंटेन करना है उस बारे में वो टेंस्ड होते हैं। सो, हम उसी के बारे में आज बात करेंगे। तो जब स्टूडेंट Italy पहुँच जाता है, उसे वहाँ जाकर एक bank account open कराना होता है। तो अब क्वेश्चन आता है कि उसको क्या-क्या करना पड़ेगा वो अकाउंट ओपन कराने के लिए। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना पड़ेगा, आपको कोई बैंक अपना सेलेक्ट करना होगा, रिसर्च करनी होगी उसके बारे में। तो कोई ऐसा बैंक जो आपकी नीड्स को सूटेबल हो, कोई भी ऐसा बैंक आप सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर आप अपने डॉक्यूमेंट को प्रिपेयर करेंगे उसके अकॉर्डिंग, जैसे कि आपका पासपोर्ट, Student Visa एंड आपका enrolment letter and yes your accommodation, means आप जहाँ रह रहे हो उसका प्रूफ। इसके बाद आपको बैंक जाकर अपना अपॉइंटमेंट लेना होता है। उस अपॉइंटमेंट वाली डेट पे आपको आपके, अ, जो रिप्रेजेंटेटिव है बैंक के, उनसे जाके मिलना होगा and they will provide you application form. किसी भी बैंक में आप ओपन करोगे अपना bank account तो उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होगा एंड सारे डॉक्यूमेंट उसके साथ लगा के सबमिट कराने होंगे। एंड आपको आपका टिन नंबर, जो आपका टैक्स आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है, वो भी वहाँ पे सबमिट कराना होता है, प्रोवाइड कराना होता है उनको। एंड अपार्ट फ्रॉम दिस, फिर जब आपका अकाउंट का पूरा प्रोसेस हो जाता है, सो आपका अकाउंट विद इन अ मंथ और 15 डेज़ वो ओपन हो जाता है। उसके बाद आपको आपका एटीएम कार्ड मिलता है एंड आईबैन नंबर मिलता है। आईबैन नंबर क्या होता है? आईबैन नंबर एक जो नंबर होता है जिसके बाद आप कभी भी स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करते हो या कुछ भी ट्रांजेक्शन करते हो, वो आपको रिक्वायरमेंट होगा। एंड जो स्टूडेंट्स, अ, स्कॉलरशिप अप्लाई कर रहे हैं, ये उनके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ होती है आईबैन नंबर, बिकॉज ये देने के बाद ही स्कॉलरशिप आपके अकाउंट में आता है। And if you have any query regarding this, you can reach us through our website, you can connect with us our toll-free number, and also you can write us an email on our official mail ID. And if you think this video is informative, so you can subscribe our YouTube channel and don't forget to press the bell icon. Thank you.